Hey guys, welcome back to our new video and part two लेके मैं आ गया हूँ। तो जैसे कि कल ही मैंने आप लोगों के लिए वेजिटेबल लिस्ट के ऊपर वीडियो बनाया और मैंने कल के वीडियो में बोला था कि फ्रूट लिस्ट के ऊपर जल्दी से जल्दी वीडियो आएगी, तो वैसे मैंने बना लिया जल्दी जल्दी वीडियो। मैंने सोचा कि आप तक ये वीडियो पहुँचा दूँ एंड बहुत ही कम व्यूज़ आ रहे हैं, पर कोई बात नहीं, जाने दीजिए और मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है वैसे, क्योंकि इतना कम व्यूज़ इसीलिए आते हैं because मेरे आधे से आधे जो सब्सक्राइबर्स हैं ना वो अमेरिकन है और उनको मेरा भाषा समझ में नहीं आते। दूसरे दूसरे कंट्री के ज़्यादा मेरे सब्सक्राइबर, एट्टी परसेंट जो सब्सक्राइबर है ना वो दूसरे कंट्री के हैं और ट्वेंटी परसेंट सब्सक्राइबर वो हमारे इंडिया और पाकिस्तान के हैं। तो उनको मेरा भाषा समझ में आता है तो वो देखते हैं, बाद बाकी उनका जो समझ में नहीं आता तो वो नहीं देखते हैं और वो मेरा भाषा समझ नहीं सकते। जैसे कि हम लोग उनका भाषा समझ नहीं सकते, वो इस तरह से वो भी हमारी भाषा समझ नहीं सकते। तो वैसे छोड़िए, कोई बात नहीं, चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो चलिए जल्दी से जल्दी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं ऐसे टेन वेजिटेबल सॉरी फ्रूट आप लोगों को बताऊंगा जो आप अपने बर्ड को Rainy Season में दे सकते हो एंड ये फ्रूट जितने भी है वो Rainy Season में अवेलेबल होते हैं। तो चलिए जल्दी से जल्दी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा सबसे जो फर्स्ट फ्रूट है वो है गुआवा। अमरूद आप अपने parrot को दे सकते हो और ये parrot बहुत ही मज़े से खाते हैं। इनका जो सीड्स होता है वो parrot बहुत ही अच्छे से खाते हैं और उनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो आप Rainy Season में ये दे सकते हो। और हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है पपाया। पपीता भी आप अपने parrot को Rainy Season में दे और इसका जितना भी सीड निकलता है उसको फेंके ना, उसको भी आप अपने parrot को खाने के लिए दे। उससे आपके parrot के पेट में जितना भी कीड़ा है वो मर के बाहर आ जाएगा। और हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है पाइनएप्पल। अनानास भी आप अपने parrot को खिला सकते हो और इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसका देने का तरीका है, इसका स्किन उतार के और इसका टुकड़ा करके आप अपने parrot को दे सकते हो, ठीक है। और हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है पोमीग्रेनेट। अनार भी आप अपने parrot को खिला सकते हो और इसको खिलाने से आपके parrot के शरीर में खून बनता है, तो आप इसको अपने parrot को Rainy Season में दे सकते हो और ये हेल्दी होता है एकदम पैरोट्स के लिए। हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है डेट। खजूर एक प्रकार का नट होता है, बाद बाकी मैंने इसको ले लिया ऐसे ही फ्रूट लिस्ट में, तो आप अपने parrot को ये भी खिला सकते हो और ये एकदम सेफ होता है पैरोट्स के लिए। और इसका सीड्स आप निकाल के रख सकते हो, उसको बाद में खेलने के लिए आप अपने parrot को दे सकते हो, इससे बहुत ही अच्छे से खेलेंगे। हमारा जो नेक्स्ट जो फ्रूट है वो है जामुन। ब्लैकबेरी या जामुन, आप इसको भी आप अपने parrot को खिला सकते हो। इससे खाने से parrot को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है और इसका सीड भी आप निकाल के रख सकते हो, बाद में आप यूज़ कर सकते हो इसका सीड पैरोट्स के लिए। और हमारा जो नेक्स्ट जो फ्रूट है वो है बनाना। केला भी आप अपने parrot को खिला सकते हो और केला देने के समय सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि आप कभी भी केला दो उसको लिटिल अमाउंट में दो, क्योंकि ज़्यादा parrot केला खाएंगे तो उनके गले में कफ बैठ सकता है, ठीक है। और हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है मैंगो।
आम तो एवरी parrot को पसंद होता है, तो आप अपने parrot को Rainy Season में भी ये फ्रूट खिला सकते हो और ये Rainy Season में भी आप लोगों को मार्केट में आसान तरीके से अवेलेबल हो जाएगा, तो आप अपने parrot को ये भी खिला सकते हो Rainy Season में, ठीक है। और हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वो है लीची। लीची भी आप अपने parrot को Rainy Season में खिला सकते हो और ये बेसिकली आप लोगों को Rainy Season में ही मिलेगा, बाद बाकी सीज़न में ये नहीं मिलता है, तो आप अपने parrot को ये खिला सकते हो। मार्केट में ये आना शुरू हो गया है तो आप अभी से भी खिला सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और हमारा जो आखिरी फ्रूट है वो है एप्पल। सेब तो वैसे सभी सीज़न में मिलते हैं, पर आप Rainy Season में भी ये खिला सकते हो। और सेब खिलाने के समय सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि सेब के जितने सारे भी सीड निकले वो सारे आपको फेंक देने हैं, क्योंकि सेब के सीड्स जो होते हैं ना वो टॉक्सिक होते हैं पैरोट्स के लिए। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप जितने भी सीड निकले वो फेंक दें। आ, वैसे तो सभी लोगों को पता ही होगा कि सेब के सीड्स टॉक्सिक होते हैं पैरोट्स के लिए, पर जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दिया। और आप लोग नेक्स्ट टाइम से जब भी आप अपने parrot को सेब के सेब दो तब उसका सीड जो है वो निकाल के फेंक देना, ठीक है। एंड हाँ गाइज, आप लोगों के बर्ड के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो मेरे से तो आप मुझसे इंस्टाग्राम में कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप मुझको वहाँ जाके मैसेज कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पर ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई दूंगा। सो I hope से वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इससे पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें ताकि आगे भी बर्ड्स ओनर के पास ये वीडियो पहुँच सके। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। आप अपना भी ख्याल रखें, अपना पेट्स का भी ख्याल रखें। So take care, love you and bye bye guys.